MathMasteryHub में आप सभी का स्वागत है। आज हम Class 9th Math में चैप्टर 10 Circle के अंतर्गत Theorem 10.8 को सिद्ध करेंगे। Theorem का स्टेटमेंट है, किसी वृत्त में एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उसके द्वारा वृत्त के शेष भाग पर अंतरित कोण का दूना होता है। किसी वृत्त में एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण उसके द्वारा वृत्त के शेष भाग पर अंतरित कोण का दूना होता है। चित्र में ओ केंद्र का वृत्त है जिस पर चाप PQ के द्वारा केंद्र पर बना कोण POQ और वृत्त के शेष भाग पर बना कोण PAQ है। ओ केंद्र के वृत्त में चाप PAQ के द्वारा, देख रहे हैं चित्र में चाप PQ के द्वारा केंद्र पर बना कोण POQ और वृत्त के शेष भाग पर बना कोण PAQ है। तो हम दिया है में लिखेंगे ओ केंद्र के वृत्त में चाप PQ द्वारा केंद्र पर बना कोण POQ। तो चित्र में हम देख रहे हैं कि चाप PQ के द्वारा केंद्र पर बना कोण POQ और वृत्त के शेष भाग पर, केंद्र पर बना कोण है और ये हमारा वृत्त के शेष भाग पर बना कोण है। तो दिया है कि अंतर्गत हुआ ओ केंद्र के वृत्त में चाप PQ द्वारा केंद्र पर बना कोण POQ और वृत्त के शेष भाग पर बना कोण PAQ है। सिद्ध करना है क्योंकि कह रहा है केंद्र पर बना कोण शेष भाग पर बने कोण का दूना होता है, अर्थात कोण POQ इक्वल टू 2 कोण PAQ हमको सिद्ध करना है। रचना में रेखा AOB खींचा, ये कार्य हम रचना के अंतर्गत करेंगे। रेखा AOB को खींचेंगे।
अब इसके बाद उपपत्ति देखेंगे। उपपत्ति में सर्वप्रथम हम त्रिभुज ओ ए पी में, यदि हम त्रिभुज ओ ए पी में देखें तो देख रहे हैं कि त्रिभुज ओ ए पी में O A equal to O P है। O A equal to O P क्यों? क्योंकि दोनों एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं। फिर हमने थ्योरम पढ़ी है कि अगर किसी त्रिभुज में दो भुजाएं समान हैं तो उनके सम्मुख कोण भी समान होंगे, इसलिए ओ ए का सम्मुख कोण ओ पी ए और ओ पी का सम्मुख कोण ओ ए पी होगा, तो कोण O P A equal to कोण ओ ए पी, ये हमारा थ्योरम से प्राप्त हुआ। इसके बाद अगर हम देखें तो कोण पी ओ बी चित्र में हम देख रहे हैं, कोण पी ओ बी, कोण पी ओ बी ये त्रिभुज ओ ए पी का बहिष्कोण है। कोण पी ओ बी त्रिभुज ओ ए पी का बहिष्कोण है और बहिष्कोण की प्रमेय कहती है कि किसी त्रिभुज का बहिष्कोण सुदूर अंतःकोणों के योग के बराबर होता है, अर्थात कोण P O B equal to मिलेगा इसके सुदूर अंतःकोण में हमारा कोण ओ पी ए प्लस कोण ओ ए पी। तो कोण P O B equal to मिलेगा कोण ओ पी ए प्लस कोण ओ ए पी। कोण P O B equal to कोण ओ पी ए प्लस कोण ओ ए पी। अब इसमें हम इक्वेशन नंबर वन इसको मान लेते हैं, ये हमारा इक्वेशन नंबर वन है। तो इस इक्वेशन नंबर वन से हम ओ पी ए के स्थान पर ओ ए पी रख देंगे, तो इस प्रकार से हमारा समीकरण बन जाएगा कोण पी ओ बी, कोण P O B equal to कोण ओ ए पी प्लस कोण ओ ए पी। तो देख रहे हैं कोण ओ ए पी प्लस कोण ओ ए पी मिल करके टू कोण ओ ए पी आ जाएगा, यानी कोण P O B equal to two कोण ओ ए पी। ये हमारा इक्वेशन नंबर टू बन जाता है।
चित्र में यदि देखें तो चित्र में हमारा ये कोण पी ओ बी, कोण P O B equal to मिल गया इस कोण ओ ए पी का दूना। ठीक इसी प्रकार से क्यू ओ बी त्रिभुज ओ ए क्यू का भी बहिष्कोण है, तो कोण Q O B equal to मिलेगा टू कोण ओ ए क्यू। इसी प्रकार इसको लिख देंगे तो ये हमारा समीकरण नंबर तीन बन जाएगा। समीकरण तीन में हमको प्राप्त हुआ कोण Q O B equal to कोण टू कोण ओ ए क्यू। अब हम समीकरण दो और तीन को जोड़ लेंगे तो समीकरण दो और तीन को जोड़ने पर प्राप्त होगा कोण पी ओ बी प्लस कोण क्यू ओ बी। तो देख रहे हैं इन दोनों समीकरणों में लेफ्ट हैंड साइड हमारी जुड़ जाएगी कोण पी ओ बी प्लस कोण क्यू ओ बी और इस साइड में हम दो कॉमन कर लेंगे तो ब्रैकेट के अंदर मिल जाएगा कोण ओ ए पी प्लस कोण ओ ए क्यू। तो देख रहे हैं कोण ओ ए बी प्लस कोण Q O B equal to two bracket में मिला कोण ओ ए पी प्लस कोण ओ ए क्यू। यदि आप चित्र में देखें तो कोण पी ओ बी प्लस कोण क्यू ओ बी मिल करके ये संपूर्ण कोण पी ओ क्यू के बराबर मिलेगा। इसी प्रकार से कोण ओ ए पी और ओ ए क्यू का योग किया जाए तो ये बराबर हमारा कोण पी ए क्यू के प्राप्त होगा। तो इन मानों को हम रख देंगे तो आ जाएगा हमारा कोण पी ओ क्यू, कोण पी ओ क्यू अर्थात कोण P O Q equal to मिल गया टू कोण पी ए क्यू। तो हमारा ये कोण पी ओ क्यू प्राप्त हुआ टू कोण पी ए क्यू के बराबर। यही हमको सिद्ध करना था। इस प्रकार से थ्योरम हमारी सिद्ध हो जाती है। Proof. Thanks all of you.